Hello everyone, welcome back to PHYSICS PHANTOM. आज मैं आपको chemistry के बाकी के क्वेश्चंस कंटिन्यू करवाऊंगी। गाइस, ये जो क्वेश्चंस हैं ये आपके प्रीवियस ईयर के पेपर से मैंने लिए हैं, जैसे DRDO, CHSL, CRPF। अभी जितने भी आपके कॉम्पिटिटिव EXAMS आ रहे हैं, CHSL और CGL इंक्लूडेड, इन सब EXAMS में ये क्वेश्चंस साइंस पर्सपेक्टिव में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, एसएससी की ये पॉलिसी है कि वो क्वेश्चंस को रिपीट करते हैं, तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगे। सो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और इसके अलावा वीडियोस को शेयर करिएगा, जिससे max to max videos, max to max students तक ये वीडियोस पहुँचे। क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 तक मैं इसके पहले पार्ट में कंटिन्यू करवा चुकी हूँ। आज हम इसका आगे का पार्ट करेंगे, जहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन नंबर 11 से करवाऊंगी क्वेश्चंस को। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या आता है, कैथोड रेज, कैथोड किरणों में क्या होता है। सबसे पहली चीज़ तो ये नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स होते हैं और इसके अंदर मास और चार्ज दोनों पाया जाता है, मतलब कि द्रव्यमान और आवेश दोनों होता है कैथोड रेज के अंदर। Next question number 12 is which of the following is not a cation. चार पार्ट्स दे रखे हैं, चार कंपाउंड्स आपको दे रखे हैं, यौगिक दे रखे हैं और पूछा गया है कि इनमें से कौन सा कटायन है। Which of the following is not a cation, कौन सा कटायन नहीं है। कटायन का मतलब किसके अंदर पॉजिटिव चार्ज नहीं है। तो देखिए, ये जो चारों पार्ट्स हैं, इन तीनों में एल्यूमिनियम आयन, कॉपर आयन और जिंक आयन, इन तीनों के अंदर पॉजिटिव चार्ज होता है, लेकिन जो सल्फेट आयन है इसमें नेगेटिव चार्ज होता है। और आप इसका फॉर्मूला याद रखिएगा, S O four two minus लिखते हैं। तो यहाँ पे देखिए नेगेटिव है, ये ऋणायन है, तो इसमें पूछा गया नॉट अ कटायन, इनमें से कौन सा कटायन नहीं है, तो आंसर हो गया आपका सल्फेट आयन। क्यों? क्योंकि ये एक अनायन है। Next question number 13 is the ability of a metal substance is capable of being stretch out into a thin wire is called. मतलब कि किसी भी मेटल सब्सटेंस की, एक धातु की एक ऐसी एबिलिटी जिससे कि वो उसको तार में, वायर में क्या किया जा सकता है, कन्वर्ट किया जा सकता है, उसे हम क्या कहते हैं। देखिए, जो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 10 करवाया था ना, उसमें मैंने इस पार्ट को बहुत अच्छे से समझाया था, लेकिन स्टिल मैं इसको दोबारा रिपीट कर देती हूँ कि ये एक मेटल की प्रॉपर्टी है, धातु की एक प्रॉपर्टी होती है जिसमें हम उसे खींचकर तार में परिवर्तित कर देते हैं। तो ये जो तार में परिवर्तित करते हैं, इस गुण को क्या कहा जाता है, इस प्रॉपर्टी का क्या नाम है, तो आंसर हो गया डक्टाइल, इसे हम तन्यता कहते हैं।
Question number fourteen is the number of maximum electrons in N shell. आपसे पूछा गया है कि एन शेल में नंबर ऑफ मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं। तो यहाँ पे एक बात आप समझिए, हमारे पास में इन टोटल चार शेल्स होते हैं जिसे हम पढ़ते हैं। जैसे कि चारों शेल्स मैं आपको लिख कर दिखा देती हूँ, के, एल, एम और एन, ये चार शेल्स होते हैं। इसमें हमारे पास फॉर्मूला होता है टू एन स्क्वायर का। एन की जगह हम नंबर ऑफ शेल्स लिखते हैं टू में, जैसे के अगर आपको निकालना है तो वन लिखा तो आंसर आ गया टू, तो के में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं टू। ऐसे ही एल में अगर आपको निकालने हो तो टू इंटू फोर यहाँ हो गए एट, तो एल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए एट। एम में ऐसे एटीन होते हैं और एन में होते हैं थर्टी टू। अब यहाँ पे आपको एक आंसर मिल जाएगा। अगर आपसे के में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूछे जाते हैं आंसर टू देंगे, एल में पूछे जाते हैं तो एट, एम में पूछे जाएँ तो एटीन, एन में पूछे जाएँ तो थर्टी टू। आ जाइए क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे, एन शेल में number of electrons, maximum number of electrons, अधिकतम संख्या इलेक्ट्रॉनों की कितनी हो सकती है? तो आंसर हो गया थर्टी टू। यहाँ से आप इसको देख भी सकते हैं, टू एन स्क्वायर फॉर्मूला लगाया, आंसर आ गया आपका thirty two. Next question is the element common to all acid. जितने भी जो एसिड्स होते हैं, अम्ल होते हैं, उनके बीच में कौन सा एलिमेंट सबसे कॉमन है? तो आंसर हो गया hydrogen. H plus ions common होता है एसिड्स के अंदर। अगर यहाँ पे बात करी होती बेस की, बेस का मतलब होता है क्षार, अगर क्षार पूछा गया होता तो आप लिखते ओ एच माइनस, लेकिन यहाँ से आप, यहाँ पे आपसे एसिड पूछा गया है, अम्ल पूछा गया है, तो आंसर हो गया आपका hydrogen. Next question number sixteen is the acid use in lead storage cell is. Lead संग्रह में कि इस लेड संग्रह सेल में किस अम्ल का, किस एसिड का यूज़ किया जाता है? तो आंसर है आपका सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला होता है H two S O four. Next question is which of the following is use to remove rust stain on clothes. जैसे कि मानिए आपने गीली तार पे, सॉरी गीले कपड़ों को लोहे की तार पे सुखा दिया, जिस वजह से जो कपड़े हैं उसके ऊपर लोहे का जंग लग जाए, रस्ट स्टेन आ जाए, लो जंग लग जाए, धब्बा आ जाए, रस्ट स्टेन्स आ जाए, तो उसे आप हटाने के लिए किसका यूज़ करेंगे? ऑप्शन में चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, kerosene, oxalic acid solution, lime या पेट्रोल। तो इसका आंसर है ऑक्सैलिक एसिड सोल्यूशन। ऑक्सैलिक अम्ल विलयन का हम यूज़ करेंगे जो रस्ट स्टेन आ जाता है कपड़ों पे, जंग की वजह से जो धब्बे कपड़ों पे पड़ जाते हैं ऑन क्लोथ्स, ये याद रखिएगा, कपड़ों पे जो जंग की वजह से धब्बे पड़ जाते हैं उसे रिमूव करने के लिए हम ऑक्सैलिक एसिड सोल्यूशन का यूज़ करते हैं।
Next question is the substance which make the red litmus paper blue. Red litmus paper को रेड से ब्लू में जब कन्वर्जन होता है उसमें हम किसका यूज़ करते हैं? तो आंसर है आपका बेस क्षार। वहीं अगर आपसे ब्लू से रेड पूछा जाता तो वो होता हमारा acid. Next question is which among the following acid is also known as muriatic acid. निम्न में से कौन सा अम्ल उसे म्यूरेटिक एसिड कहा जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एसएससी के कई पेपर्स में ये रिपीट हुआ है। चार नाम आपको दे रखे हैं और पूछा गया है इन चारों में से किसे म्यूरेटिक एसिड कहा जाता है। तो आंसर है आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को म्यूरेटिक एसिड कहा जाता है। नेक्स्ट, स्पिनच कंटेन, जो पालक है उसमें से इन चारों में से क्या कौन सा अम्ल पाया जाता है? फर्स्ट है लैक्टिक एसिड, ये किसमें पाया जाता है? दूध में। नेक्स्ट है ऑक्सैलिक एसिड। लैक्टिक एसिड तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, हमेशा याद रखिएगा जब भी दूध या मिल्क प्रोडक्ट से रिलेटेड बात करी जाएगी तो हम लैक्टिक एसिड को टिक करेंगे। दूध में बैक्टीरिया पूछा जाए तो वो होता है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, लेकिन यहाँ पे आपसे पूछा गया है स्पिनच का, स्पिनच का आंसर है ऑक्सैलिक एसिड। लास्ट एसिड आपको दे रखा है फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड को हम मिथेनोइक एसिड भी कहते हैं और ये एसिड आंट स्टिंग, चींटी के डंक, मधुमक्खी के डंक या जो, अम, डंक वाले जो इंसेक्ट्स होते हैं उनके डंक से आपकी बॉडी के अंदर फॉर्मिक एसिड या मिथेनोइक एसिड आ जाता है। देखिए जो लास्ट वाला पॉइंट है ना, इसमें दो तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि मिथेनोइक एसिड को और क्या कहा जाता है या फॉर्मिक एसिड को और क्या कहा जाता है, तो ये दोनों आंसर आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन का आंसर स्पिनच में, पालक में इनमें से क्या पाया जाता है, तो आंसर है आपका oxalic acid. Next question is, next question है बेकिंग सोडा का नेम क्या है, बेकिंग सोडा का केमिकल फॉर्मूला क्या है इनमें से, तो वो है N A H C O three. इसे हम और क्या कहते हैं, इसका जो केमिकल नेम होता है वो आपको कमेंट सेक्शन में देना है। एक नाम होता है इसका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, इसके अलावा एक और नाम इसका होता है बेकिंग सोडा का, उसका आप नाम आपको कमेंट करना है। Next question is when Eno salt is poured into the water bubbles forms which is due to. जब आप इनो को पानी के अंदर डालते हैं तो उस टाइम पे बहुत सारे बबल्स, ऊपर गैस आ जाती है, तो वो जो बबल्स बनते हैं वो किसकी वजह से बनते हैं, आपसे क्वेश्चन में ये पूछा गया है। तो वो जो बबल्स होते हैं वो होते हैं सी ओ टू गैस के। C O two stands for carbon dioxide. Carbon dioxide gas की वजह से जो इनो में जो बबल्स आते हैं वो आपको दिख जाते हैं।
Next question is question number twenty three is which of the following is also known as wood spirit. Wood spirit किसे कहा जाता है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास में, तो आंसर है आपका मिथाइल एल्कोहल। इसके अलावा वुड स्पिरिट का फॉर्मूला आप याद रखिएगा, मीथेनॉल इसको कहते हैं, C H three C O, C H three O H. अब याद रखना एक चीज़ को आप, जो ओ एच है ये अल्कोहल फैमिली से बिलोंग करता है, मतलब हमारे पास में पांच तरीके के फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं जिसे हम प्रक्रियात्मक समूह कहते हैं। उसमें से जो अल्कोहल फैमिली होती है, अल्कोहल जो फंक्शनल ग्रुप है उससे मीथेनॉल बिलोंग करता है। अब देखिए यहाँ पे पहली चीज़ तो जो वुड स्पिरिट है इसे और क्या कहा जाता है, तो आंसर होगा मिथाइल अल्कोहल। सेकेंड चीज़ आती है कि आपसे वुड स्पिरिट को और दूसरा नाम क्या है, मीथेनॉल। इसका फॉर्मूला वो क्या होता है, C H three O H. तो ऐसे दोनों तरीके से आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। Next question is question number twenty four is which acid is used in photography. Photography में इनमें से कौन सा जो अम्ल है, चार एसिड्स आपको दे रखे हैं, पूछा गया है कि जो फोटोग्राफी है उसमें इन चारों में से कौन से अम्ल को यूज़ किया जाता है, तो आंसर है ऑक्सैलिक एसिड। ऑक्सैलिक अम्ल का यूज़ फोटोग्राफी में किया जाता है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, तो इसे भी आप अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। इसके अलावा ऑक्सैलिक एसिड और किस में पाया जाता है, इससे पहले ही मैंने, अ, वीडियो के स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन बताया था, तो वो भी आपको कमेंट करना है कि ऑक्सैलिक एसिड और किसके अंदर पाया जाता है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है हाउ आर कैटायंस फॉर्म्ड, जो धनायन है वो कैसे बनते हैं। चार ऑप्शंस है। फर्स्ट है एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के संयोजन से, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के निष्कासन से, addition of electron, proton, sorry addition of proton है यहाँ पे, सॉरी मैंने गलत लिख दिया, एडिशन ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन के संयोजन से या प्रोटॉन के निष्कासन से। तो इसका आंसर हो गया removal of electron. So my dear viewers, ये 25 क्वेश्चंस का एक प्रैक्टिस सेट था जो मैंने सिर्फ chemistry के क्वेश्चंस का बनाया है आप लोगों के लिए। अगर आप ऐसी और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना है, जिससे कि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। और इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूँगी। नाउ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.